हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Warren Hastings के बारे में। Warren Hastings हैं, वो बंगाल के आखिरी गवर्नर और बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल बने। उनका कार्यकाल सत्रह से लेकर सत्रह तक रहा। जब Warren Hastings बंगाल के गवर्नर थे, उसी टाइम 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट लाकर उन्हें बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बना दिया। जब अंग्रेज़ों ने प्लासी और बक्सर का युद्ध जीता तो उसी समय से ही उन्होंने यह तय कर लिया था कि अब उनकी राजधानी भारत में कलकत्ता होगी। इसीलिए Warren Hastings द्वारा सत्रह में जो राजस्व बोर्ड है, उसको मुर्शिदाबाद से कलकत्ता स्थानांतरित कर दिया। अंग्रेज़ों द्वारा जो रुपए की मुद्रा चलाने के लिए टकसाल थी, उसकी स्थापना कलकत्ता में कर दी गई। भारतीय समाज में एक ददनी प्रथा थी, जिसके हिसाब से समाज बटा हुआ था। एक विशेष प्रकार का वर्ग किसी विशेष प्रकार के व्यापारिक क्रियाकलापों में ही संलिप्त रह सकता था। लेकिन जब Warren Hastings बंगाल के गवर्नर जनरल बने तो उन्होंने इस ददनी प्रथा को समाप्त कर दिया और जो व्यापार के दरवाजे हैं, वो सभी जातियों के लिए खोल दिए। उनका यह उठाया गया एक सराहनीय कदम है। दूसरी ओर जो Warren Hastings हैं, उन्होंने बंगाल से भू बंदोबस्ती की स्थापना की, एक नियम लेकर आए। उनका मत कहने, जो कि पंचवर्षीय योजनाओं के लिए एक महत्वपूर्ण स्थान मिला। कहने का तात्पर्य यह है कि जब Warren Hastings बंगाल के गवर्नर जनरल मिले, गवर्नर जनरल बने तो उन्होंने किसानों को भूमि संबंधी अधिकार दिए, जिसके बाद जो एक फिक्स अमाउंट का टैक्स था, उन्हें अब एक पंचवर्षीय योजना के दौरान देना था। यानी कि ये लगा लीजिए कि मान लो किसी भी किसान का प्रतिवर्ष सौ रुपये लगान बनता है, पाँच सालों में वो पाँच सौ रुपये अंग्रेज़ों को एज ए टैक्स देगा।
लेकिन जो Warren Hastings थे उन्होंने क्या किया कि उन्होंने बोला यदि किसान के पास गुंजाइश है तो वो हो सकता है कि जो पाँच सौ रुपये हैं, जो पाँच वर्षों की इंस्टॉलमेंट है, वो दो किस्तों में दे या तीन किस्तों में दे, चार किस्तों में दे या फिर दस किस्तों में दे, लेकिन उसे पूरा लगान पाँच वर्ष के दौरान ही अपना जमा करवाना होगा। इससे क्या था, किसानों को फ़ायदा ये पहुँचा कि जब मान लो कभी अकाल या सूखा पड़ता था तो उस समय वो टैक्स देने के लिए लामबंद नहीं हुआ करते, यानी कि उस समय टैक्स की तारीखों को आगे बढ़ा दिया जाता, जिससे उन पर टैक्स देने का दबाव नहीं बढ़ता। सत्रह सौ सतहत्तर में वार्षिक भू भूबंदोबस्ती की गई, यानी कि जब जो भूबंदोबस्ती की गई थी पंचवर्षीय योजना के तहत, उसके अंदर काफ़ी सारा लगान अंग्रेजों का बकाया रह गया और वो उन्हें मिल नहीं सका। इसलिए जो पंचवर्षीय योजना थी उसे दोबारा वार्षिक भूबंदोबस्ती में बदल दिया गया। इसके बाद जो Warren Hastings थे उनके द्वारा स्थायी बंदोबस्ती लाई गई, यानी कि जो किसान थे उन्हें जमीनों के अधिकार दिए गए। सत्रह सौ तिहत्तर में अच्छा Warren Hastings बंगाल के गवर्नर जनरल या गवर्नर बनने से संबंधी कहानी है कि जो Warren Hastings है वो नॉर्थ कुक के काफ़ी करीबी माने जाते थे और जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं उनके अंदर भी प्रतिनिधि थे, तो इसीलिए उन्हें जो बंगाल का गवर्नर जनरल चुना गया। इसके बाद जो Warren Hastings हैं उन्होंने 1773 में बनारस की संधि की। किसकी संधि की? बनारस की। अभी देखिए जो अंग्रेजी साम्राज्य है वो कलकत्ता से निकलकर यानी कि बंगाल के क्षेत्र से निकलकर जो यूपी के क्षेत्रों में अपनी बढ़त बना रहा है। कहाँ बढ़त बना रहा है? यूपी के क्षेत्रों में अपनी बढ़त बना रहा है। उस समय जो बनारस थे वहाँ के शासक कौन थे? शुजाउद्दौला। और क्या हो रहा है ये? उनके और अंग्रेजों के बीच में संधि हुई और उस संधि के दौरान जो रुहेलखंड का क्षेत्र था उसे सशर्त अंग्रेजों को देना पड़ा और बंगाल की जो जमींदारी थी, जो क्या बोलते हैं, हाँ जमींदारी थी, उसके साथ साथ रुहेलखंड की जमींदारी पर भी अब अंग्रेज़ों का अधिकार हो गया। इसके बाद 1775 में, देखो 1773 में बनारस की संधि की, इसी के बाद देखो अब वे क्या कर रहे हैं, बनारस से अयोध्या की ओर जा रहे हैं। अब 1775 में जो अवध के नवाब थे उनके साथ फैजाबाद की संधि की। फैदा, फैजाबाद की संधि में जो अंग्रेज़ों ने क्या किया कि बनारस पर पूरी तरीके से कब्जा कर लिया। यानी कि अवध का नवाब था ना शुजाउद्दौला, उससे अब बनारस भी छीन लिया। देखिए 1773 में अवध के नवाब के पास गए, उनसे युद्ध हार गए। कौन? अवध के नवाब अंग्रेज़ों से। उसके बाद बनारस की संधि हुई, जिसके तहत रुहेल पर, रुहेलखंड पर जो कब्जा था वो किसको देना पड़ा? अंग्रेज़ों को देना पड़ा। अभी दो साल बाद 1775 में जो अवध के नवाब थे उन्होंने किसकी संधि की? फैजाबाद की संधि की, जिसके तहत संपूर्ण बनारस पर अधिकार अंग्रेज़ों को दे दिया गया। और जो अवध के नवाब ने एक करोड़ रुपए लोन लिया हुआ था अंग्रेज़ों से, उसे भी वापस देना पड़ा। अभी क्या था कि जो अवध का नवाब था उसके ऊपर आरोप लगाए गए कि उन्होंने कुप्रशासन का सहारा लिया है। इसके तहत अवध के नवाब को बंदी बना लिया गया और उनकी बेगमों की सुरक्षा का अधिकार किसको दिया गया? जो अवध के नवाब का जो मंत्रिमंडल था उसके द्वारा अंग्रेज़ों को दे दिया गया और बोला गया कि बेगमों की जो सहायता के लिए भी हमें एक करोड़ रुपए की राशि चाहिए। देखो हिस्टोरियंस के इस मामले में दो तर्क हैं। एक कहते हैं कि लोन दिया था उसे वापस मांगा था, दूसरा कहते हैं कि बेगमों की सुरक्षा हेतु व उनकी ख्वाहिशें पूरे करने के लिए जो अंग्रेजी साम्राज्य था उन्होंने एक करोड़ रुपए की डिमांड रखी। तो ये किसके द्वारा किए गए कार्य थे? Warren Hastings के द्वारा किए गए कार्य थे। यानी कि उन्होंने अपना जो क्षेत्र है वो बंगाल बिहार से बढ़ाकर अब यूपी में, यूपी की ओर चल पड़ा था, जिसमें उन्होंने रुहेलखंड और बनारस पर कब्जा कर लिया। हालाँकि अवध पर अभी भी अधिकार अवध के जो, जो शुजाउद्दौला के पुत्र थे उनका बना रहा। 1776 में Warren Hastings ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की, जिसमें एक उनके सहयोगी रहे विलियम जोन्स और दूसरे कौन थे? Warren Hastings खुद। इस सोसाइटी ने जो भगवत गीता है और हितोपदेश है, इनका इनका अनुवाद अंग्रेजी भाषा में किया। किसमें किया? अंग्रेजी भाषा में। ये यूपीएससी का क्वेश्चन है कि जो भगवत गीता और हितोपदेश का अनुवाद अंग्रेजी में सर्वप्रथम किसने किया? एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, जिसकी स्थापना सत्रह में विलियम जोन्स और Warren Hastings के द्वारा की गई। अभी देखो, जो Warren Hastings है उसकी लगातार जो प्रतिष्ठा है वो बढ़ती जा रही थी। इससे भयभीत होकर उन्हीं के गवर्नर जनरल परिषद के तीन सदस्य उनसे नाराज थे। कौन कौन थे? फ्रांसिस क्लेवरिंग और मोनसन। कौन कौन थे? फ्रांसिस क्लेवरिंग और मोनसन। और एक Warren Hastings के जो काफ़ी करीबी माने जाते हैं, बोरवेल। बोरवेल और Warren Hastings एक गुट था और फ्रांसिस क्लेवरिंग और मॉनसन का एक गुट था। जब भी कोई प्रस्ताव आता तो फ्रांसिस क्लेवरिंग और मॉनसून एक गुट में हो जाते और Warren Hastings का प्रस्ताव हर बार गिराने की कोशिश की जाती। कारण ये था कि जो Warren Hastings हैं वो लगातार युद्ध पे युद्ध जीते जा रहे थे। बंगाल की उन्हें सूबेदारी मिल गई थी, फिर उसके बाद जमी रोहिलखंड की जमींदारी मिल गई, फिर बनारस और अवध तक पहुँच गए थे। तो उनकी साख काफ़ी बढ़ती जा रही थी और जो वॉइसराय की परिषद है वो अपना अपना स्थान खोती जा रही थी। इसीलिए जो फ्रांसिस क्लेवरिंग और मॉनसून हैं वो हर प्रस्ताव का विरोध करने लगे। इससे हताहत होकर जो Warren Hastings हैं उन्होंने सत्रह ईस्वी में अपना त्यागपत्र दे दिया। किससे? जो बंगाल के गवर्नर जनरल के पद से उन्होंने इस्तीफा दे दिया। लेकिन मैंने बताया ना कि जो Warren Hastings हैं वो नॉर्थ कुक के समर्थक थे, इसीलिए उनका ये इस्तीफा अमान्य कर दिया गया। इसके बाद कमोवेश चार सालों तक शासन ऐसे ही चलता रहा, लगातार लामबंदियाँ होती रही। Warren Hastings ने ही सत्रह में कोलकाता सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की, इसीलिए इन्हें एक न्यायिक सेवा का, भारत में न्यायिक सेवा का जन्मदाता कहा गया। हालाँकि न्यायिक सेवा का हत्यारा भी जो Warren Hastings है उन्होंने उन्हें ही कहा जाता है। इसकी चर्चा हम आगे करेंगे। 1780 तक लगातार इसी तरीके से शासन चलता रहा।
ये फ़ोन अपने आप चल रहा है, पता नहीं क्या दिक्कत आ रही है। अच्छा देखते हैं। 1780 से सत्रह सौ चौरासी तक का शासनकाल में जो Warren Hastings हैं उन्हें आंग्ल मराठा नहीं, ये आंग्ल मैसूर युद्ध द्वितीय करना पड़ा। आप सभी कमेंट बॉक्स में बताएँ आंग्ल मैसूर युद्ध फर्स्ट कब हुआ। देखो मैं बताता हूँ आंग्ल जो मैसूर फर्स्ट युद्ध फर्स्ट कब हुआ। जब यूरोप में जब सेवन ईयर वॉर चल रहा था तो उसी समय भारत में भी कर्नाटका युद्ध चल रहा था। तो उसी दौरान जो कर्नाटक है उसके अंदर आंग्ल मैसूर युद्ध प्रथम हुआ था और उसका जो तारीख है सत्रह सौ चौवन से लेकर सत्रह सौ नहीं, सत्रह सौ छप्पन से लेकर सत्रह सौ तिरसठ मानी जाती है। हालाँकि जो युद्ध की घोषणाएँ हैं वो छप्पन से स्टार्ट हो गई थी, लेकिन बड़े स्तर पर युद्ध सत्रह सौ चौवन से स्टार्ट हो गई थी, लेकिन बड़े स्तर पर जो युद्ध हुआ सत्रह सौ छप्पन से लेकर सत्रह सौ तिरसठ तक हुआ। तो उसी समय आंग्ल मैसूर युद्ध प्रथम हुआ, जिसके अंदर जो मैसूर के राजा कौन थे उस समय, शासक कौन थे, हैदर अली। लेकिन जो मैसूर का द्वितीय युद्ध हुआ, आंग्ल मैसूर द्वितीय युद्ध, वो 1780 से लेकर सत्रह सौ चौरासी तक लड़ा गया। यानी कि बाद के वर्षों के Warren Hastings के पूरे काल में ये युद्ध चलता रहा, जिसके अंदर हैदर अली की मृत्यु हो गई और उनके पुत्र टीपू सुल्तान को गद्दी पर बैठा दिया गया। और इसके अंदर जीत किसकी हुई? इसके अंदर जीत हुई किसकी? टीपू सुल्तान की। यानी कि हैदर अली की तो मृत्यु हो गई, लेकिन टीपू सुल्तान ने मोर्चा संभाला और जिसके अंदर अंग्रेजों की हार हुई और अंग्रेजों को टीपू सुल्तान के साथ सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में मैंगलोर की संधि करनी पड़ी और अपनी सीमाएँ, जो दक्षिणी सीमाएँ हैं, उन्हें मैंगलोर तक रखना पड़ा। इसी के बाद सत्रह सौ पिचासी में Warren Hastings हैं वो वापस इंग्लैंड चले गए। जब वो इंग्लैंड चले गए तो उनके ऊपर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया और जो कब से कब तक चला, देखो सत्रह सौ पिचासी में इंग्लैंड चले गए। जब उनके कार्यकाल की न्यायिक समीक्षा हुई तो एक मामला आया। किसका मामला आया? मोहन और नंदन कुमार का। किसका? मोहन और नंदन कुमार का, जिसके जिस जिसका निर्णय किसके द्वारा दिया गया था? इम्पे के द्वारा दिया गया था। किसके किसके द्वारा दिया गया था? इम्पे जो जज थे भारत में सुप्रीम कोर्ट के, उसके द्वारा दिया गया था। तो उसके अंदर बताते हैं कि जो फैसला था वो पूरी तरीके से गवर्नर जनरल से प्रभावित था। यानी कि उसके अंदर जो मोहन कुमार का साथ किसने दिया था? बंगाल के गवर्नर जनरल का। तो इसीलिए सदन में जो ब्रिटेन का सदन है उसके अंदर जो विरोधी पक्ष थे एडमंड एडमंड तर्क, जेम्स फोकस, गिलबर्ट और सेरेडॉन, इन्होंने तीन चारों ने मिलकर जो Warren Hastings है उनके जो कार्यकाल है उसके ऊपर प्रश्न चिन्ह लगाया। इसीलिए उनके ऊपर महाभियोग का मुकदमा चला। हालाँकि जो Warren Hastings है सत्रह सौ पचानवे में वो इस महाभियोग के मुकदमे से बरी हुए। अच्छा, दूसरा मामला भी था एक, इनके ऊपर आरोप लगा कि जो अवध शासिका थी, यानी कि जो अवध की बेगम थी मुन्नी देवी, उससे इन्होंने साढ़े तीन लाख रुपए रिश्वत के तौर पर लिए हैं। किसको? जो मुन्नी देवी का जो बेटा था उसी को ही तो अवध का शासक बना दिया गया था। जो उसका कब्जा था कहाँ तक था? सिर्फ बनारस तक था। तो उसके लिए मुन्नी देवी से उन्होंने साढ़े तीन लाख रुपए रिश्वत लिए, इसका भी उनके ऊपर मुकदमा था। और तीसरी बात, जब जो जब ये जा रहे थे तो एक मामला हुआ था काशी जोरा जमींदार जमींदार मामला, यानी कि इसके अंदर जो काशी जोरा हैं उन्होंने जमींदारी जो हुआ करती थी, जो लगान था अंग्रेजों का, उसे पूरा भरने में असमर्थ थे क्योंकि उन्होंने कुछ पैसे रिश्वत के Warren Hastings को दिए थे। तो इसीलिए जो इन, इन, इन एलिजा इम्पे ने इनके ऊपर आरोप लगाए और इसलिए एलिजा इम्पे और Warren Hastings का मामला चला। इसीलिए हालाँकि जो मोहन कुमार का जो मामला है उसमें एलिजा ने इन्हें निर्दोष करार दिया, लेकिन इस मामले में भी एलिजा के पास पर्याप्त सबूत न होने के कारण सत्रह सौ पचानवे में इन्हें छोड़ दिया। इनका जो विरोध करने वाले कौन-कौन थे? Edmund Turk, James Fox, Gilbert और सिरेडोन। निष्कर्ष क्या हुआ? जो ये रेगुलेटिंग एक्ट लाया गया था उसके अंदर देखा गया कि गुटबाजी की संभावनाएँ बढ़ गई थी। दूसरी बात, लगातार जैसे मैं बता रहा हूँ कि आपको आंग्ल मैसूर युद्ध द्वितीय हुआ था 1780 लेके सत्रह सौ चौरासी में, इसमें जो महन अहम भूमिका निभाई थी वो मद्रास प्रेसिडेंसी के जो गवर्नर थे उनके द्वारा निभाई गई थी, जिसके अंदर उन्होंने धारा नौ का गलत प्रयोग किया। इसीलिए आगे चलकर देखते कि आंग्ल मराठा युद्ध भी धारा नौ के गलत प्रयोग करने के कारण हुआ और मद्रास युद्ध भी हुआ।
अच्छा जब इनके न्यायिक कार्य की समीक्षा की जा रही थी तो उसके अंदर निकल के आया कि गवर्नर जनरल और सुप्रीम कोर्ट के अधिकार क्षेत्र हैं, उसमें अस्पष्टता है। यानी कि कोई भी केस आता है तो उसके ऊपर फैसला दिया जाता है किसके द्वारा? सुप्रीम कोर्ट के जज के द्वारा। हालाँकि अगर गवर्नर जनरल हस्तक्षेप करता है तो फैसला गवर्नर जनरल का मान्य होगा। तो इसलिए अधिकार क्षेत्र में स्पष्टता नहीं थी। एक बड़ा इसके अंदर और भी निष्कर्ष निकल के आया कि जो बड़े व्यापारी हैं, जो यानी कि बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर्स हैं, उन्होंने अपनी लॉबी बना ली थी। यानी कि लॉबी बनाने का मतलब क्या है कि उन्होंने बड़े पैमाने पर कंपनी के शेयर खरीद लिए थे, जिससे जो कंपनी है उसमें 1250 मताधिकारी कम हुए, यानी कि 1250 लोगों की हिस्सेदारी कम हो गई। तो इससे लगता जा रहा था कि जो पूरी ईस्ट इंडिया कंपनी है वो कुछ ही लोगों के हाथ में जा रही है। तो एक सबसे बड़ा जो इश्यू बन गया था कि क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी पर ही ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था निर्भर करती है और उस ईस्ट ईस्ट इंडिया कंपनी की जो ताकतें हैं वो कुछ ही लोगों के पास हाथों में जा रही हैं, बड़े व्यापारी लॉबी बना रहे हैं। तो ये भी एक चिंता का विषय था। और इसमें माना गया कि जो रेगुलेटिंग एक्ट है वो जल्दबाजी में लाया गया कानून है। जल्दबाजी में लाया गया गया कानून क्यों कहा गया? जिस तरीके से जिस समय ये लाया गया, 1773 में लाया गया, तो उस समय क्या था कि जहाँ पर विदेशी ज़मीन पर अंग्रेज़ों का राज था, तो वहाँ के जो कंपनी के मालिक थे उन्होंने बोला कि इस ज़मीन पे अधिकार अंग्रेजी साम्राज्य का न होकर हमारा है। इसीलिए तो ब्रिटेन ने अमेरिका में अपनी जो जगह थी वो खो दी थी। आपने मेरा अमेरिकन रेवोल्यूशन का अगर लेक्चर नहीं पढ़ा हो तो जाके देखें, सत्रह सौ चौहत्तर में आज़ाद हो गया था अमेरिका। तो कारण क्या था कि जो अमेरिका के जो कंपनी के जो मालिक थे, उसके पदाधिकारी थे, उन्होंने बोला कि जो ज़मीन है वो हमारी है, यानी कि ब्रिटेन क्राउन का कोई उसके ऊपर हिस्सेदारी ही नहीं रही। और भारत में भी अपनी ज़मीन को न खो दे जो अंग्रेजी शासन है, इसीलिए उस कानून को लाया गया ताकि जो कंप ईस्ट इंडिया कंपनी अपना अधिकार न जमाने लगे। किसके ऊपर? जो भारत की ज़मीन है वो वो किस क्या चाहते थे, किसका अधिकार हो? ब्रिटिश क्राउन का अधिकार हो, ब्रिटिश साम्राज्य का अधिकार हो। इसलिए जल्दबाजी में लाया हुआ कानून बताया गया। इस नियम के तहत जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसे मात्र एक व्यापारिक संस्था बना दिया गया और उसके राजनीतिक जो संस्था के जो अधिकार थे वो छीन लिए गए थे। अच्छा, कंपनी में अनुभव की कमी थी, इसलिए जो इस कानून की स्पष्टता को कंपनी पहचान नहीं पाई शुरुआती दौर में। बाकी जब उन्होंने पहचाना तो एक यह कानून जो रेगुलेटिंग एक्ट था वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए घाटे का सौदा हुआ, जबकि शासन किसका स्थापित हुआ, जो क्राउन थे उनका शासन स्थापित हुआ। तो मैं आपको एक बार ये वीडियो के, ये पता नहीं आज क्या हो रहा है फ़ोन का।